हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? Welcome back to my channel start with NCERT. Friends, आज मैं आपको बताऊंगी, आपको पता ही है आज है ट्वेंटी फर्स्ट फेब और आज आना था कोर्ट का फैसला। आपके offline exam conduct कराने चाहिए नहीं कराने चाहिए, इस मैटर को लेकर बहुत सारे स्टूडेंट ने डिमांड की थी offline exam conduct नहीं होने चाहिए। जैसे कि आप लोग जानते हैं कोरोना काल चल रहा है, वो सारे वरिड हैं अपनी हेल्थ को लेकर कि कैसे ऐसे समय में एग्ज़ाम देने जाएँ सेंटर में, क्योंकि कई स्टूडेंट्स को कोरोना हो भी चुका है तो उनका मतलब बहुत डरे हुए हैं कि दोबारा उनको ना हो जाए। तो इस वजह से उन्होंने मांग करी थी कि कोई बीच का रास्ता निकाला जाए, या तो उनको इंटरनल असेसमेंट कुछ ऐसे कराए जाएँ या कुछ उनके सामने Online Exam conduct कराया जाए, ऐसी उन्होंने डिमांड करी थी supreme court से, ठीक है ना। तो फ्रेंड्स, आज हियरिंग थी उसकी, जिस जो supreme court में पिटीशन फाइल की गई थी, जो हमारी मिसेस मिसेस अनुभा मैम के द्वारा, ठीक है ना। तो फ्रेंड्स, आपको पता ही होगा कि इस पिटीशन को फाइल किया गया था पंद्रह स्टेट्स के स्टूडेंट ने, जो इसमें स्टेट बोर्ड के शामिल हैं, सेंट्रल बोर्ड पर सीबीएसई के स्टूडेंट भी शामिल हैं और आईसीएसई और यहाँ तक कि एनआईओएस के स्टूडेंट्स भी शामिल हैं। तो इन सबने मिलकर एक पिटीशन फाइल की थी offline exam के अगेंस्ट कि उसको नहीं लेना चाहिए, कंडक्ट नहीं कराना चाहिए, ठीक है ना। तो फ्रेंड्स, अब ये क्या है, इस पे जो सुनवाई है वो आज हुई है, मैं आपको सारा चीज़ दिखा देती हूँ क्या क्या हुआ था। तो पिटीशन में क्या हुआ था फ्रेंड्स कि अभी कुछ ऐसा डिक्लेयर नहीं किया गया है, supreme court के से कोई decision अभी नहीं लिया गया है। हालांकि कुछ स्टेट्स बोर्ड हैं जैसे महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, इन्होंने तो मतलब रिलीज भी कर दिया शेड्यूल अपना offline exam का, ठीक है ना। तो स्टूडेंट्स are dissatisfy हैं by this kind of behaviour of this state government, ठीक है ना। जो इन राज्यों की जो बच्चे हैं गवर्नमेंट के अगेंस्ट जो है स्टूडेंट्स हैं वो सेटिस्फाई नहीं है उनके decision से, क्योंकि जब सारे लोग offline exam के लिए बोल रहे हैं तो ये लोग ऑनलाइन सॉरी Online के लिए बोल रहे हैं तो ये लोग ऑफलाइन कराने के लिए बिल्कुल प्रिपेयर हो चुके हैं, ठीक है। तो स्टूडेंट यही कह रहे हैं कि हमारे मतलब वो सारे वरीड हैं अपने फ्यूचर को लेके, करियर को लेके, यहाँ उन्हें बीमारी का खतरा है, वहाँ उनका फ्यूचर भी खराब हो रहा है। तो इन स्टूडेंट्स की मांग भी यही है, इन स्टेट्स के स्टूडेंट की, पहले supreme court ka faisla आने दें तब जाके आप अपना एग्जाम का फैसला लें, ठीक है ना, कि आपको कैसे लेना है। तो फ्रेंड्स, आपको पता ही है अनुभा श्रीवास्तव जी जो हो चाइल्ड राइट्स एक्टिविस्ट हैं, ठीक है ना, तो उन्होंने एक एडवोकेट भी हैं, तो उन्होंने ही आ, ये फाइल की थी ये पिटीशन जो बच्चों के हित में हो, ठीक है। काफ़ी टाइम से उनको ये चीज़ें बच्चों के मैसेज भी उनको भी आ रहे थे कि मैम प्लीज़ हमारे लिए कुछ कीजिए, और उन्होंने स्टेप बढ़ाया क्योंकि वो एडवोकेट भी हैं तो उनको ये करना पड़ा, क्योंकि वो सच्चाई का साथ देना चाहिए, वो वो जानती हैं कि स्टूडेंट को कैसे न्याय दिलाना चाहिए, ठीक है। तो उन्होंने supreme court में क्या क्या मांगे करी हैं वो मैं आपको बता देती हूँ। उनका मानना है कि जो स्टूडेंट्स हैं जो सेटिस्फाई नहीं है अपने इंटरनल एग्जाम से, उनको एक इम्प्रूवमेंट एग्जाम भी कंडक्ट कराना चाहिए उन स्टूडेंट्स के लिए, उन्होंने ये भी मांग की है। और उन्होंने कहा है कि एक कमेटी होनी चाहिए ये डिसाइड करने के लिए, एक फॉर्मूला, एक मतलब असेसमेंट जो भी हो टेंथ और ट्वेल्थ के स्टूडेंट का, उसमें जो कंपार्टमेंट एग्जाम है वो भी होना चाहिए और रिजल्ट का जो डिक्लेरेशन है वो टाइम पर होना चाहिए। क्योंकि क्या होता है, एग्जाम तो ले लेते हैं सारे बोर्ड, लेकिन रिजल्ट निकालने में बहुत देरी कर देते हैं। तो ये भी मांग उन्होंने की गई है कि कुछ ऐसा बीच का फॉर्मूला निकाला जाए, एक कमेटी बनाई जाए जो इन चीज़ों को सॉल्व करे, ठीक है ना? तो बच्चों को ज़्यादा सफ़र ना करना पड़े, ठीक है? तो जैसे कि आप लोग जानते हो कि हाई ग्रोथ होता है कोविड नाइन्टीन के केसेस है ऑल ओवर कंट्री बढ़ते जा रहे हैं, बढ़ते जा रहे हैं। तो इसकी वजह से थर्ड वेव आ चुकी है, आपको पता ही है, जो अफेक्ट कर रही है स्टूडेंट को बहुत बुरी तरह से, और इसी वजह से इस पिटिशन में ये सब चीज़ें कही गई हैं। पेंडेमिक की सिचुएशन है, ऐसे में एग्जाम कैसे लिया जा सकता है, ठीक है? तो ये सारे फ्रेंड्स मुद्दे हैं जो उठाए गए हैं। तो देखते हैं क्या होता है। कोर्ट ने अभी कोई इसमें और जो ये निर्णय है वो अभी टाला गया।
कोई सभी निर्णय दिया नहीं है अपना है थोड़ी देर के लिए।
तो ओवरऑल सिचुएशन यही है कि आज कोई निर्णय नहीं लिया गया गया। अब ये जो निर्णय है फ्रेंड्स, ये जो मामला, ये पिटीशन है, ये जस्टिस खानविलकर के सामने रखा जाएगा। अब वही कुछ निर्णय इस पक्ष में लेंगे। बाकी आप लोगों का प्यार सपोर्ट हमें मिल रहा है, आप अपना प्यार सपोर्ट देते रहिए, मैसेज लगातार करते रहिए, वीडियो को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, ठीक है। देखते हैं बाकी क्या निर्णय लेता है। और लेकिन एक बात कभी आप भूलना मत कि जो हमारी लॉयर हैं, जो अनुभा जी हैं, वो आपसे ये भी रिक्वेस्ट कर रही हैं कि आप अपनी स्टडी करते रहिए। देखिए, यही मैं आपको भी कह रही हूँ, कभी भी किसी भी मामले में आप ये नहीं कि आपने पढ़ना ही छोड़ दिया, आप एकदम कोर्ट के भरोसे पे अड़ गए कि भरोसे मतलब जैसे ही कोर्ट का निर्णय आएगा उसके बाद करेंगे। सोचो कोर्ट का निर्णय एग्जाम से दो दिन पहले आ गया कि एग्जाम ऑफलाइन होंगे, तब आप क्या करोगे? तो आपके फ्यूचर को देख के आपका एज अ वेलविशर मैं आपको यही बोलूँगी, आप स्टडी करते चलिए। आपको कोई प्रॉब्लम हो रही है स्टडी के दौरान तो वो आप हमसे पूछ सकते हैं कि मैम क्या पढ़ें क्या ना पढ़ें, वो हम उसको आपको हेल्प करेंगे आपकी वहाँ पे। और अपनी Practical file जरूर बना लीजिएगा फ्रेंड्स, मैं बार बार कह रही हूँ Practical file प्रिपेयर कर लीजिए। अगर offline exam नहीं होते हैं, ऑनलाइन भी नहीं होंगे आपके एन आई एस के बच्चों के लिए कह रही हूँ, ऑनलाइन तो आपके भी हो नहीं सकते क्योंकि बहुत तैयारी करनी पड़ती है, एन आई एस इतना भी आ, मैं नहीं मानती Online Exam वो लेगा। तो आपके जो टी एम ए है और प्रैक्टिकल को लेके ही आपके मार्क्स फिर आपको दिए जाएंगे, ठीक है फ्रेंड्स। तो इनको प्रिपेयर कर लीजिएगा। वीडियो पसंद आई ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिएगा, शेयर करना मत भूलिएगा अपने फ्रेंड के साथ। और पहली बार हमारे चैनल से जुड़े हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, ताकि जब भी कोई वीडियो अपलोड होगी notification आपको मिल जाएगा, आप हमारी वीडियो टाइम पे देख पाएंगे, ठीक है। तो चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं।